Ankit Avasthi. आप हैं इस समय एक ऐसी खबर पर चर्चा करने के लिए जो थोड़ा सा आपको अटपटेपन में डाल देगी। अटपटेपन में इसलिए डाल दीजिए, डाल देगी क्योंकि असल में यूक्रेन में जो चल रहा है वो सबको पता है, लेकिन तुर्की और ग्रीस भी एक दूसरे के दुश्मन हैं, ये बहुत कम लोगों को पता है। कारण इसका बहुत अच्छा है क्योंकि दोनों ही नाटो देश हैं। अगर दोनों ही आपस में लड़ लिए तो कौन किसकी तरफ से आएगा? हाँ, मजा तब जरूर आएगा कि जब किसी एक नाटो देश की तरफ से रूस चला आए, क्योंकि असल में अब तक नाटो ने रूस के परिवार में यानी सोवियत रूस में विघ्न डाला है। लेकिन जरा देखो कि अगर किन्हीं दो नाटो देशों को लड़ाने का आनंद आ जाए तो फिर क्या कह सकते हैं। अभी वही हो रहा है। असल में रूस तुर्की के साथ आकर के ग्रीस को धमकाने लग रहा है। ग्रीस ने ऐसी क्या हरकत कर दी? ग्रीस ने हाल ही में एक सौदेबाजी की है। क्या सौदेबाजी की है? ग्रीस ने यूक्रेन से कहा है कि मैं तुम्हें एस थ्री हंड्रेड यानी मिसाइल डिफेंस सिस्टम दे दूंगा। एस थ्री हंड्रेड सुना सुना सा लग रहा है। एस फोर हंड्रेड तो सुना था सर, ये एस थ्री हंड्रेड? जी हाँ, एस फोर हंड्रेड आपने सुना था, एस थ्री हंड्रेड उसी का अग्रज है, सॉरी अनुज है, उससे छोटा है। छोटा से मतलब कम मारक क्षमता है, कम क्षमताएं हैं। सर एस थ्री हंड्रेड और एस फोर हंड्रेड एक ही परिवार से हैं क्या? हाँ जी, S three hundred, S four hundred, S five hundred ये सब एक ही परिवार से हैं, बस क्षमताओं में अंतर है। एस थ्री हंड्रेड तीन सौ किलोमीटर से मार को बचा लेता है, एस फोर हंड्रेड चार सौ किलोमीटर से बचा लेता है, एस फाइव हंड्रेड पाँच सौ किलोमीटर से बचा लेता है। पैसा दीजिए, russia उसी हिसाब से बड़ा सिस्टम बना के दे देगा। अच्छा, मिसाइल डिफेंस सिस्टम क्या होता है? यदि आपके ऊपर किसी ने मिसाइल दागी तो आप उस मिसाइल को हवा में ही मार गिराएंगे। किससे? एस थ्री हंड्रेड से, एस फोर हंड्रेड से, एस फाइव हंड्रेड से। ओके, इसका मतलब यह हुआ कि ग्रीस अगर यूक्रेन को एस थ्री हंड्रेड दे देता है, एक मिनट, सुनकर तो ऐसा लग रहा है कि ग्रीस अगर एस थ्री हंड्रेड दे देता है तो इसका मतलब तो यह हुआ कि ये यहां पर यानी ग्रीस के पास एस थ्री हंड्रेड पहुंचा कहां से था? <laughs> दुनिया के बीस देश ऐसे हैं जिसके पास रूस का एस थ्री हंड्रेड सिस्टम है, उनमें से ग्रीस भी एक है। यानी ग्रीस ने कभी रूस से एस थ्री हंड्रेड खरीदा था। तो दे का ही नहीं देता भाई, दे दो। बिल्कुल ग्रीस ने यही तो कहा है, लेकिन कंडीशन अप्लाई कर दी ग्रीस ने। क्या कंडीशन कर दी? उसने कहा कि मैं यूक्रेन को एस थ्री हंड्रेड तो दे दूंगा, लेकिन मुझे बदले में कुछ चाहिए। बोले क्या चाहिए? बोले मुझे भी तो अपडेट होने का मन करता है। बोले मतलब? बोले मैं एस थ्री हंड्रेड तो यूक्रेन को दे दूंगा, यूक्रेन अपनी हिफाजत russia से कर लेगा क्योंकि russia का ही दिया हुआ हथियार है, काम भी आ जाएगा, लेकिन अमेरिका, मैं आपसे कमिटमेंट चाहता हूं। बताओ भाई क्या कमिटमेंट चाहते हो? मैं आपसे कमिटमेंट चाहता हूं कि जब मैं उसको एस थ्री हंड्रेड दूं तो मेरा तो चला जाएगा, मेरे पास क्या रहेगा, मेरे को तो तुर्की से टेंशन है। बोले अच्छा तुझको क्या चाहिए? आप अपना डिफेंस सिस्टम मुझे दे दो। अमेरिका से कहा आप अपना डिफेंस सिस्टम, अमेरिका के पास कौन सा है? पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम, वो मुझे दे दो। तो बोले इसका मतलब एक हाथ दे और एक हाथ ले की बात हो रही है, तो अमेरिका बीच में कहां से आ गया? अरे अमेरिका इसलिए बीच में आ गया सर क्योंकि अमेरिका यूक्रेन को डायरेक्ट कुछ देना नहीं चाहता, ऐसी कोई भी चीज जिससे कि कहीं ये ना हो जाए कि अमेरिका और russia आमने सामने आ गए। तो फिर रीराउट किया जा रहा है। ग्रीस कह रहा है मैं अपना एस थ्री हंड्रेड उनको पकड़ा दूंगा, मुझे पैट्रियट दे दो। वाह भाई वाह, गजब चल रहा है। रूस ने कहा सुनो भैया, ज्यादा समझदार बनने की जरूरत नहीं है, अगर तुमने ऐसा कुछ करने की कोशिश की तो मैं तुर्की के साथ आकर के तुम्हें धमकाऊंगा, अर्थात दे मत देना गलती से। ग्रीस को धमका दिया। किसने? russia ने, कि अगर तुमने एस थ्री हंड्रेड यूक्रेन को देने की कोशिश की तो मैं ये मानूंगा कि तुम मेरे खिलाफ जा रहे हो, और मेरे खिलाफ जा रहे हो तो तुम्हारा दुश्मन है तुर्की, मैं उसके साथ बैठ जाऊंगा और मुझे तो मजा ही आ जाएगा ना जब दोनों नाटो देश आपस में लड़ेंगे। आइए कथा को विस्तार से सुनते हैं। उम्मीद है जिन्हें थोड़ा बहुत मैप आता होगा उन्हें तो ये जानकारी हल्की हल्की रिलेटेबल हो गई होगी, और जिन्हें मैप या दुनिया का नक्शे के बारे में जानकारी नहीं है उनके के ऊपर से ये जानकारी निकल गई होगी। तो चलिए उनको विस्तार से बताते हैं। विस्तार से भाई साहब खुश हैं। जेलेंस्की क्यों खुश हैं? खुश इसलिए हैं कि इसको हो सकता है कि ग्रीस से एस थ्री हंड्रेड मिसाइल सिस्टम मिल जाए। खबरें सुर्खियों में चल रही हैं। एस थ्री हंड्रेड मिसाइल सिस्टम क्यों मिल जाए? क्योंकि russia के द्वारा, russia के द्वारा यूक्रेन पर हमने थोड़े दिन पहले ही सेशन में किया है, मैंने अपने चैनल पर कवर किया था इसे, मैंने बताया था कि russia ने एक ही दिन में सत्तर सत्तर मिसाइलें दाग दी हैं। इसका मतलब ये है कि रशियन मिसाइल्स जो हैं वो यूक्रेन के ऊपर दागी जा रही हैं और आजकल भी चल रही हैं। अगर ऐसा होता है तो आने वाले एक तारीख की भी संभावना है, एक, एक जनवरी की, उस दिन और ज़्यादा धमाके होंगे। इन दिनों तो russia की तरफ से ड्रोन्स उड़ उड़ के आ रहे हैं जो कि कीव के ऊपर हमले कर रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है इनसे सुरक्षा सबको चाहिए। तो ऐसी स्थिति में पुतिन को अचानक एक बात की नाराजगी होती है। किस बात की? क्योंकि हाल ही में ग्रीस की राजधानी है एथेंस, इसलिए मास्को यानी कि russia ने एथेंस को धमकाते हुए कहा कि बेटा गलती से भी अपना एस थ्री हंड्रेड इनको मत दे देना, मैं मना कर रहा हूं तुम्हें, अगर ऐसा करोगे तो तुम्हारा सारा मामला हम तहस नहस कर देंगे। Destroy all military equipment sent from Greece to Ukraine. अगर ऐसा हुआ तो यूक्रेन, तो यूक्रेन के अंदर जो तुम्हारा एस थ्री हंड्रेड आएगा हमको हल्के में मत ले लेना, हम यूक्रेन में पैदल सैनिक भेजकर तुम्हारा एस थ्री हंड्रेड डिस्ट्रॉय कर देंगे। फिर ये मत कहना आप ही ने दिया था, आप ही ने खत्म कर दिया। एक मिनट सर, एक मिनट, ये तो डिफेंस सिस्टम है ना। हाँ तो russia क्या धमकी दे रहा है? russia धमकी दे रहा है कि यदि तुमने इसको मेरे खिलाफ चलाया तो मैं वहां आकर इसे डिस्ट्रॉय कर दूंगा। सर जब ये खुद से डिफेंस करना जानता है तो कोई इसको डिस्ट्रॉय कैसे कर सकता है? बड़ी कृपा है साहब इसमें। बड़ी कृपा यह है कि ये जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम आपको दिखाई दे रहा है ये मिसाइलों से सुरक्षा कर सकता है, लेकिन कोई इसी के नीचे गोला चला के चला जाए तो क्या कर लेगा? बोले मतलब यार ये रडार को देखकर, रडार में आ रही मिसाइल को देखकर उड़ा सकता है, लेकिन रशियन फोर्सेस तो पूरे यूक्रेन में जहां जहां पर हमले करने हैं वहां पर खुद साक्षात विराजमान है, साक्षात विराजमान है। तो ऐसी स्थिति में जहां ये डिफेंस सिस्टम खड़ा है वहां कोई रशियन फौजी गया, जाकर एक गोला लिया और जाकर के जमीन में सरका दिया कि ले भैया हो जा स्वाहा। क्या बात कर रहे हो सर, इतना ऐसे थोड़ी होता है। अरे हुआ है भाई, ऐसा ही तो हुआ है। स्लोवाकिया ने भी ऐसे ही किया था। मतलब यूक्रेन को स्लोवाकिया ने भी रूसी एस थ्री हंड्रेड पकड़ाया था कि तुम मेरा वाला ले लो और russia से बच जाओ। रशियन फोर्सेस गई, उसके नीचे गोला रख दी, वो ब्लास्ट कर गया और वो फट गया। एस थ्री हंड्रेड बहुत महंगा सिस्टम है, एस फोर हंड्रेड की तरह ही। अगर कोई सैनिक उस देश में ऑलरेडी विराजमान है तो तुमको सेना से बचाने में एस थ्री हंड्रेड थोड़ी काम आएगा, मिसाइलों से बचाने में काम आएगा। तुम मिसाइलों से तब बचोगे जब खुद का एस थ्री हंड्रेड बचाओगे। धमका दिया है russia ने। Russia will destroy all military equipment sent from Greece to, ये पहले समझ लेना, पता चले कि बाद में तुम फिर ये कहो कि हमारा मार दिया, हाय हाय। ये देख लो, पहला नक्शा समझ लो इन सब का। ये रहा turkey, यूरोप में greece, ये रहा russia. ये सब लोग कहां जाना चाहते हैं? यूक्रेन। यहां पर greece क्या बोल रहा है? मैं चला जाऊंगा। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि जनाब greece वाले सौदा क्या कर रहे हैं कि russia से मरने के लिए तो हम अपना भेज देंगे एस थ्री हंड्रेड, लेकिन अमेरिका गारंटी दे कि मुझे वो पैट्रियट मिसाइल सिस्टम देगा। बोले क्यों भाई, तेरे को क्यों चाहिए? क्योंकि मुझे तुर्की से डर है। तुर्की से तेरे को क्या डर है? ये जो छींटे से पड़े हुए हैं ना आपको, ये दाने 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 से जो दिख रहे हैं, असल में ये आइलैंड्स हैं। कहां पर हैं? भूमध्य सागर के अंदर आइलैंड्स हैं, मेडिटेरेनियन सी के अंदर आइलैंड्स हैं। असल में इन आइलैंड्स को तुर्की जब अपना नक्शा छापता है तो अपने नक्शे में दिखा देता है, russia ये greece अपना नक्शा जब छापता है तो अपने में दिखा देता है। इन आइलैंड्स को लेकर के इनके बीच में लड़ाई रहती है। इस लड़ाई में greece हमेशा इनको अपना ही बताता है, यानी वर्ल्ड के मैप में ये हमेशा greece के साथ ही दिखाई देते हैं। जैसे अभी भी आपको greece के ही रंग में रंगे हुए दिखाई दे रहे हैं। दैट मीन्स greece अपने आइलैंड्स की हिफाजत करना चाहता है तुर्की से। इसी कारण से ये अपने आइलैंड्स पर इस तरह का मिसाइल डिफेंस सिस्टम तैनात करके रखता है। जैसे अभी यहां पर एक सीड करके है, उसके ऊपर इन्होंने एस थ्री हंड्रेड तैनात करके रखा हुआ था ताकि तुर्की से मिलने वाले किसी भी मतलब हमले की जिम्मेदारी या हमले को वो निरर्थक कर सके। क्लियर हो गया, मैप समझ लिया। दोनों की दोनों कौन कौन, greece और तुर्की, ये दोनों की दोनों नाटो मेंबर हैं।
1952 के अंदर सदस्य बने थे। मतलब समझिए, दोनों आपस में झगड़ते हैं और दोनों ही नाटो में हैं। मुसीबत यह है कि कौन किसके लिए लड़े, तभी से आज तक इनके बीच लड़ाई नहीं हुई है। आप मतलब लड़ाई से नहीं हुई है का मतलब कोई भी इनके समर्थन में आके खड़ा नहीं हुआ है, तो आपस में बस ऐसे ही गाली गलौज कर लेते हैं। ये टास की खबर है। मास्को कंसीडर, टास का मतलब रशियन समाचार, Moscow consider Greece plan to transfer S three hundred to Kyiv hostile to Russia, यानी कि ये हम अपने लिए गलत मानते हैं, अगर आपने ऐसा किया तो हम इसको अच्छा नहीं मानेंगे। अब मैं आपको एक कहानी और बताता हूं। ऐसा ही कारनामा एक बार एक देश ने और किया था। देखिए, दुनिया के 20 देश ऐसे हैं जिनके पास एस थ्री हंड्रेड सिस्टम है, जैसे Slovakia, Ukraine, Cyprus, Greece, Kazakhstan, Bulgaria. आप कहेंगे यूक्रेन के पास भी है क्या? हाँ, यूक्रेन के पास भी है तो खुद की सुरक्षा खुद का ही नहीं कर लेता। और यूक्रेन के पास कहां से आया? खरीदा होगा भाई, दिक्कत क्या है, russia से खरीद लिया होगा। तो फिर एक बात बताओ, खुद की हिफाजत खुद क्यों नहीं कर लेता? तो इतने थोड़ी है कि हिफाजत कर लेगा, पूरे देश में गोले चल रहे हैं। ये तो किसी एक आध जगह तैनात किया जाने वाला इंस्ट्रूमेंट है, ऐसा थोड़ी है एक ट्रक आपने खड़ा कर दिया पूरे देश की हिफाजत कर रहा है, रेंज है उसकी। अब गोले कहीं और से आ रहे हैं तो क्या करोगे? अच्छा, इसका मतलब इसका खुद का सिस्टम तो है लेकिन औरों की भी जरूरत है। जी हाँ, इसी बीच में जो औरों की जरूरत है उसमें ये जो स्लोवाकिया नामक देश दिख रहा है, ये एक बार मदद के लिए आगे आ गया। जब युद्ध शुरू ही हुआ था, मार्च 16 की खबर है, अब फरवरी में तो शुरू हुआ था युद्ध। स्लोवाकिया ने कहा कि मैं अपना मिसाइल डिफेंस सिस्टम यूक्रेन को भेजूंगा। russia ने कहा देख मान जा, मेरा सिस्टम है, मुझे पता है कैसे बर्बाद करना है। यार जिसने बनाया हो उसे तो पता होगा ना कृपा कहाँ अटकी है। स्लोवाकिया ने कहा कि मैं डिफेंस सिस्टम यूक्रेन भेजूंगा, भेज दे। russia ने कहा कि बेटा देख ले स्लोवाकिया, अगर तूने भेजा मैं मामले को खत्म कर दूंगा। देखो 16 मार्च की खबर है ये, 18 मार्च को russia ने धमकाया इसको, ये माना नहीं, कोई बात नहीं है। स्लोवाकिया ने कहा नहीं नहीं, मैं तो S three hundred air defence system Ukraine को दूंगा, मैं यूक्रेन का मित्र हूं, मैं दूंगा, दे दे भाई। S three hundred missile defence system 200 kilometre की रेंज, ये मतलब 200 किलोमीटर की रेंज लिखी हुई है, वैसे नॉमिनेशन इसका इसी आधार पर दिया गया है। और साहब इसने पकड़ा दिया यूक्रेन को, कोई बात नहीं, साहब बढ़िया तरीके से यहाँ पर डिफेंस करने पहुंचा। स्लोवाकिया का एस थ्री हंड्रेड असल में था तो वो russia नहीं, रशियंस को पता था कि हमारे, वही वाली बात है ना कि रावण के गर्भ में यानी रावण के नाभि के अंदर अमृत कुंड है जिसमें जाके तीर पड़ेगा तो वो मर जाएगा। ये तो भाई रावण के घर के लोगों को ही पता होगा ना, विभीषण को पता था। तो भाई जब russia ने खुद ने अपना एस थ्री हंड्रेड बनाया है तो उसे ये नहीं पता होगा कि मेरे एस थ्री हंड्रेड को ख़त्म कैसे किया जा सकता है। खुद के ही विमान, खुद के ही सिस्टम को खुद के खिलाफ इस्तेमाल होता देख सकेगा क्या? नहीं देख सकेगा, कोई बात नहीं। यूएस ने कहा कि तुझको मैं चिंता मत कर स्लोवाकिया, तूने बहुत अच्छा किया, तूने एस थ्री हंड्रेड वहां भेज दिया, मैं तुझको मेरा पैट्रियट डिफेंस सिस्टम भेज दूंगा। कोई बात नहीं, स्लोवाकिया विन विन।
russia ने ज्यादा दिन नहीं देखा इस काम को। ये 11 अप्रैल की खबर है, एक महीना भी पूरा नहीं होने दिया। russia ने एस थ्री हंड्रेड सिस्टम जो कि स्लोवाकिया के द्वारा भेजा गया था, सफा खत्म कर दिया, स्वाहा, नहीं जिंदा रहने देंगे। कैसे खत्म किया? गोला फेंके जाके उसमें। अरे मैंने कहा ना, मिसाइल से बचाने के लिए है वो, गोलों से बचाने के लिए थोड़ी है। बोले क्या बात कर रहे हो गुरुजी? अरे हाँ भाई, तलवार से आप गर्दन उड़ा सकते हो, लेकिन कपड़े सिल सकते हो क्या? सिंपल सी बात है, जैसे सुई का काम होगा, सुई का काम होगा, तो गोला फट गया उस पर जाकर के सिस्टम खत्म हो गया, गोला हाथ से फेंकवा दिया। तो अब जो greece ऑफर कर रहा है ना कि मैं एस थ्री हंड्रेड भेज दूंगा, जैसे स्लोवाकिया को पैट्रियट मिल जाएगा, ऐसे greece को उम्मीद है कि अमेरिकी पैट्रियट मिल जाएगा। अच्छा ये पैट्रियट है क्या बस मैं आपको बताऊं, पैट्रियट असल में अमेरिकी मिसाइल डिफेंस सिस्टम है जो थोड़ा और अपडेटेड माना जाता है। ये वाला सिस्टम थोड़ा अपडेटेड इसलिए कि ये ड्रोन्स का भी मुकाबला कर लेता है, एयरक्राफ्ट्स का भी कर लेता है, बैलिस्टिक मिसाइल्स का भी कर लेता है, यानी आज के जमाने के हिसाब से थोड़ा ज्यादा अपडेटेड है, ठीक है। तो पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम को एस थ्री हंड्रेड की जगह मांगने के लिए ये इस तरह की कारस्तानी कर रहे हैं। करेगा क्या असल में, ये जो क्रेटे करके आइलैंड दिख रहा है ना आपको greece का, यहां पर तैनात करना चाहता है greece. किसके डर से? turkey के डर से। क्यों? क्योंकि turkey कहता है कि ये वाला हिस्सा मेरा है। एर्दोगन ने इसी कारण से greece को धमका दिया कि अगर तूने ऐसा कुछ किया तो तू देख ले, हम दोनों लड़ मरेंगे। दोनों के बीच के विवाद की जगह क्या है वो मैंने आपको बता दी। विवाद क्यों होता है? आइलैंड्स को लेकर के। जैसे आपने ये मैप देखा, इसमें हर आइलैंड लाल कलर का दिखा दिया, यानी तुर्की ने अपना दिखा दिया कि ये सब हमारा है, ठीक है। इनकी आपस की लड़ाई में अक्सर ये देखा गया है कि अमेरिका एफ सिक्सटीन तुर्की को बेचता है तो अब पैट्रियट greece को बेच देगा, यानी अमेरिका को तो अपना हर व्यापारी व्यापार सब जगह नजर आता है। खैर जो भी हो, फिलहाल के लिए देखने वाली बात यह है कि अमेरिका औरों को बर्बाद करने से बेहतर है कि यूक्रेन को खुद ही अपना पैट्रियट पकड़ा दे, ताकि पैट्रियट के लालच में बेचारों के औरों के एस थ्री हंड्रेड तो बर्बाद ना हो। सुनने में तो आ रहा है US to send precision mobile kit and precision bomb kit and Patriot missile in next Ukraine aid package, ऐसा ऑफिशियल्स कह रहे हैं। ये आज की खबर है। आने वाले समय में क्या होगा हम आपको अपडेट कर देंगे। फिलहाल के लिए तो इतना ही था। जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो सेशन को अपने सभी साथियों से साझा करिएगा। रेफरल कोड है हमारा अंकित टेन, जिसका यूज करके आप जुड़ सकते हैं अनअकैडमी के टॉप एडुकेटर्स के द्वारा शुरू हो रहे कोर्सेज में, जो कि आपके लिए उपलब्ध है अट्ठावन हज़ार तीन सौ उन्नीस रुपये में पूरे बारह महीने प्लस तीन महीने एक्सटेंडेड के लिए प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल के साथ बेहतरीन कोर्सेज की शुरुआत हो रही है। आप इन कोर्सेज को चार हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपये प्रति माह बिना ब्याज के किस्तों में भी ले सकते हैं। प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों क्लासेस आपको एक ही जगह पर प्राप्त हो जाएंगी। धन्यवाद।